भगवान श्री कृष्ण से कितना कुछ छूटा जीवन की शुरुवात में माता पिता छूटे फिर जो नंद यशुदा मिले वो भी छूटे राधा छूटी, गोकुल छूटा, मतुरा छूटा जीवन भर कुछ न कुछ छूटता ही रहा लेकिन जो नहीं छूटी वो थी भगवान श्री कृष्ण की सकारात्मक था और उनकी मुस्कान जिन्दगी में जब सब कुछ छूटता रहे तब भी कैसे आप मुस्कान को बनाये रख सकते हैं और कैसे सकारात्मक रह सकते हैं ये सिखाते हैं भगवान श्री कृष्ण नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है आप देखना शुरू कर चुके हैं मेरी नई लर्निंग सिरीज जिसका नाम है सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे और आज मैं बात करूँगा उन पाँच बातों की जो हम सभी को सीखनी चाहिए भगवान श्री कृष्ण से जब जीवन में कुछ भी समझ में ना आए तो एक काम कीजेगा हमारा जो पवित्र ग्रंत है श्रीमत भगवत गीता उसे पढ़ना शुरू कीजेगा जिन्दगी की हर शंका का समाधान आपको मिलेगा हर समस्या का सल्यूशन आपको मिलेगा आईए बात करते हैं फाइब लर्निंग्स फ्रॉम लॉर्ड श्री कृष्णा लर्निंग नमबर वन सीखने वाली सबसे बड़ी और सबसे पहली बात इंपॉर्टन्स ओफ कर्मा भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमत भगवत गीता के दूसरे ही अध्याय में कहा वगवान श्रीक्रिशन कहते हैं धनुरधर अर्जुन से मैं क्यों लड़ू है क्या मिलेगा मुझे भगवान श्रीक्रिशन ने कहा कि जो मौ है फल से उससे खुद को डिटाच कर लो ये जो यात्रा है मन्जिल तक पहुँचने की इस जर्नी को इंजॉई करो भगवान श्री कृष्ण ने जो समझाना चाहा था अरजुन को श्रीमत भगवत गीता में इसको और अच्छे से समझने के लिए मैं रोजाना शाम में यथार्थ गीता पढ़ता हूँ हमारे गुरु माराज हैं परमन स्वामी श्री अडगणा नंजी माराज उन्होंने गीता की यथार्थ व्याक्या की है और जब मैं यथार्थ गीता पढ़ता हूँ तो स्प्रिच्वालिटी में इसका मतलब कुछ अलग है अगवान श्री कृष्ण जिस कर्म की बात कर रहे हैं वो यग्य को कारे रूप देना ही कर्म है यग्य जो होती है वो आराधना की विधी विशेश है उसका नाम यग्य है श्वास प्रश्वास का ध्यान जो है वो यग्य है उस कर्म की यहां पर बात हो रही है वो spirituality का उसमें जाएंगे spirituality में तो वो मतलब निकल के आता है वो meaning अलग है लेकिन हम हमारी life की बात करें जिस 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 का सामना करें उसकी बात करें तो वहां करम का जो मतलब है जो importance है वो ये निकल के आती है कि आप सिर्फ अपने काम पर ध्यान लगाईए focus कीजी अच्छे काम की तरफ और जो यात्रा है आपके गोल तक पहुँचने के उसे enjoy कीजे बाकी सब भूल जाईए उस पर छोड़ दीजे वो सब manage कर लेगा जो अच्छा काम करता है उसके साथ कभी बुरा नहीं होता है महा भारत की एक घटना है महा भारत की युद्ध से पहले धनूर धर अर्जुन और दुर्योधन दोनों ही भगवान श्री कृष्ण के पास में मदद मागने के लिए गये थे उस वक्त भगवान श्री कृष्ण विश्राम कर रहे थे जो दुर्योधन था वो तो इगोिस्टिक बंदा था वो भगवान श्री कृष्ण के सर के पास जाकर खड़ा हो गया धनुरधर अर्जुन जो थे वो भगवान के चर्णों में जाकर के बैट गये सेवा करने के लिए जहां भगवान की नीद खुली तो सबसे पहले चर्णों में अर्जुन को पाया और कहा कि बोलो क्या चाहते हो क्या मांगना चाहते हो दुर्योधन गुसा हो गया, जगडने लगा कि मैं बढ़ाओं में पहले आया था यह वो, तुन ने का भई तुम मांग लो तुमें क्या मांगना है, दुर्योधन की जितनी बुद्धिति जैसे कर्म थे उसने मांगा कि मुझे सेना चाहिए, अर्जुन की जैसी बुद्धित का ज्यान दिया जिस तरीके से उन्होंने वो स्ट्राटेजी बनाई युद्ध की और जिस तरीके से जीत दिलवाई ये बताती है कि जिसके कर्म अच्छे हैं उसके साथ जो फल मिलेगा उसे बाद में वो अच्छा ही होगा लर्निंग नमबर टू जो भगवान श्रीकृष्ण से सीखने वाली बात है सबसे इंपोर्टन्ट इस दुनिया में जो भी हो रहा है उसके पीछे एक वज़े है भगवान श्रीकृष्ण ने श्रीमत भगवत गीता में अर्जुन से कहा कि सर्व धर्मान परित्यज्य मामे कम सब कुछ छोड़कर के मेरी शरन हो जा आए तुझे मोक्ष दूंगा भगवान श्रीकृष्ण ने अर्जुन को समझाना चाहा कि इस दुनिया में जो भी चीज़े हो रही है उनके पीछे कारण है और हम सब जो हैं उपर वाले की बनाई हुई संताने हैं और जो उपर वाल है वो अपनी संतानों के साथ बुरा नहीं कर सकता तो कभी अगर कुछ बुरा हो रहा है तो आपके ही कर्मों के परिणाम हैं जो वापस लौट कर के आ रहे हैं अगवान श्रीकृष्ण ने तो ये भी कहा कि कर्मों का परिणाम ऐसे ही ढूंड निकालता है जैसे कि एक बच चोटी सी कहानी है जो महाभारत के युद्ध किये वो युद्ध भूमी जब उसको तयार किया जा रहा था युद्ध शुरू होने से पहले जब मुआयना करने के लिए भगवान वहां पहुंचे मैं आपको शायद पहले भी सुनाई तो एक चड़िया उड़ती वी आई औ हाथियों ने पेड़ अगेरा हटा दिये मेरी मदद कीजिए भगवान श्री कृष्ण ने का मैं होनी को नहीं टाल सकता जो होगा वो होके रहेगा उस चिड़िया ने कहा कि क्या मैं आप विश्वास कर लो बस इतना बता दीजिए उन्होंने का विश्वास कर लो अगले द लाव में लगाता हूं हाती को गिराता उन्हें काम हो गया अठारा दिन के बाद में जब फिर से जुद्ध भूमी को साफ किया जा रहा था क्योंकि युद्ध खत्म हो गया था तो उस घंटी को हटाने के लिए भगवान श्रीकिश्ण ने अर्जुन से कहा कि हटाओ उस घ अगर मैं हिंदी में बात करूं तो सचेतन हो ना, सचेतन को और समझें तो आज में रहना, आज को लेकर के अवेर रहना, वो चेतन आपके अंदर होनी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने धनुरधर अर्जुन को अकसर सिखाया कि आप आज में रहना शुरू कीजिए, जो होगा वो देखा जाएगा, अभी जो है उसमें जीना शुरू कीजिए, इस क्षण में रहना शुरू कीजिए, माइंडफुलनेस होनी बहुत जरूरी है, यह आ आप अवेर हैं आज को लेकर कैसे आगे बढ़ सकते हैं, क्या सही होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, आगे कि तयारी भी आपकी हलकी है, तो हर चीज़ का समाधान निकल आता है, जब मस्तिष्ट आपका थोड़ा सा शान्त है, आप कूल काम रहकर के चीज़ों को समझ रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि जंदगी में कोई समस्य अतनी बड़ी हो सकती है, कि वो आप से बड़ी हो जाए, आपकी आत्मा से बड़ी हो जाए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, कि जो आपकी आत्मा है, ये बहुत ताकतवर है, ये आपके उस चंचल मन को जो चंचल मनती राड़ना में, उसको भी कंट्रोल कर सकती है, अगर आप चाहें, तो एक छोटई सी महाभारत की घटना है, उससे आप समझेगा कि माइंडफुलनेस जो है, वो कितनी जरूरी होना, भगवान श्री कृष्ण के पास में एक बार द्रॉपदी आई, और आकर दी गई उनके शिविर में, जो कहा था भगवान श्री कृष्ण ने वो माना, और जहां जाकर कि वहां जाकर कि जब प्रणाम किया पिताम अभिश्म को तुरने का सौभाग गिवती भवा, और जैसे उन्होंने आशिरवात दिया, पिताम अभिश्म के लिए कि ये क्या कर समाधहन था, जो पिताम अभिश्म ने आशिरवात दिया था धरौपदी को, तो उसके बाद में पांड़ों को बिलाया था और बताया था कि मुझे मारने का तरीका क्या है, शिखंड़नी को आगे कर देना, उसके बाद मैं तीर नहीं चलाऊंगा, अर जुन तुम तीर चल हो गया, तो खेल खत्म हो जाएगा, भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमत भगवत गीता में कहा कि क्रोधात भावती सम्मोहात स्मृती विभ्रमा, स्मृती भ्रंशात बुद्धी नाशो, बुद्धी नाशात प्रणश्यती, क्रोध जो होता है, जब गुस्सा आता है, त दुर्योधन को क्रोध आता था, उसने एक ऐसा खेल रचा, जहां पर दुरौपदी को बुलाया गया सभा में, और दुर्योधन के छोटे भाई दुशासन ने दुरौपदी का चीर हरन करने की कोशश की, वो एक घटना ऐसी थी, जिसने दुर्योधन का और उसके भाईयों का विनाश कर दिया महाभारत की ऐसी कई सारी घटनाएं हैं जो हमें सिखाती हैं कि गुस्से पर क्रोध पर काबू होना बहुत ज़्यादा जरूरी है कहते हैं कि पांडवों ने महाभारत का युद्ध जीत लिया नहीं सार्थी भगवान श्री कृष्ण ने बिना युद्ध लड़े ही महाभारत का युद्ध जीत लिया लर्निंग नमबर फाइग जो है ये बहुत ध्यान से समझ जीएगा इस दुनिया में कोई भी काम चोटा या बड़ा नहीं होता है हर काम की अपनी इंपोर्टेंस है बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैं तो बड़ी जॉब कर रहा हूँ बड़ी पोजिशन पर हूँ मझे तो इतना मतलब बोलते हैं ना रीजन का हैड बना दिया और नाशनल हैड बना दिया का सम्मान कीजिए हर व्यक्ति का सम्मान कीजिए ये भगवान श्री कृष्ण सिखाते है उन्होंने महाभारत में गीता में बहुत सारी बातें ऐसी कहीं है जो हम सब की जंदगी को बदल सकती है बस जरूरत है उन बातों को इंप्लिमेंट करने की उन बातों पर चलने की और जाते जाते कुछ कमाल की बाते हैं जो भगवान श्री कृष्ण ने कही है जो हुआ अच्छा हुआ जो होगा वो अच्छा होगा सब कुछ मुझ पर छोड़ दो अपने कर्म पर ध्यान दो जो पाप रहित और स्वार्थ रहित होना चाहिए भगवान श्री कृष्ण ने कहा था कि नरक के तीन द्वार हैं काम, क्रोध और मोह जीवन में जो भी कर्म आप करें उसे पौर्ण समर्पन के साथ लगन के साथ कीजेगा च्छे मन के साथ कीजेगा इरशा के साथ, द्वेश के साथ, एहंकार के साथ इगो के साथ मत कीजेगा अच्छा काम करेंगे, अच्छा मिलता चला जाएगा भगवान श्री कृष्ण की कृपा हम सभी पर बनी रहे, जो आप चाहते हैं आपको मिलता रहे, यही मेरी मंगल कामना है देखते रहे मेरे साथ हर सोमवार सुबे साड़े नौ बज एक नहीं कहानी और यही कहूंगा जो अक्सर कहता हूँ, उपर बाले के आशिरवात के साथ अपनी सची मेहनत के साथ और अपनी फैमिली के प्यार के साथ कर दिखाओ को जैसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा